अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप लोग? मैंने ट्विटर पे ट्वीट किया कि जिनका इकामा वीजा छुट्टी खत्म हो गया है अपने कंपनी या कफील को जल्दी से जल्दी बताओ ताकि वो बढ़ा दे। तो कई लोग सवाल कर रहे हैं, जावेद भाई मेरा कंपनी वाला बोल रहा है कि नहीं यहाँ से नहीं बढ़ेगा, अब तुम वहां गए, अब तुम्हारा खत्म हो गया, अब तुम्हारा नहीं आ सकते। कई लोगों को कफील बोल रहा है कि हम नहीं कर सकते यहाँ से, तुम वहां चले गए, हम नहीं बढ़ा सकते। तो उनके लिए मैं एक सिंपल सा उपाय बता रहा हूँ। स्क्रीनशॉट आप देख रहे हो यहाँ पर, ये अरबिक में, इसमें लिखा हुआ है कि आपका कफील कंपनी वाला आउटसाइड किंगडम, मतलब कि बाहर होना, आप वहां के लोगों का वो यहाँ से एप्सर बिजनेस अकाउंट से वो बढ़ा सकता है आपका छुट्टी। कई लोगों का बढ़ाया भी गया है, कई लोगों का कमेंट आया मेरे पास में बढ़ भी गया, कई लोगों का, बहुत लोगों का बढ़ भी गया है। तो आपको समझ में नहीं आ रहा था, मैंने ट्विटर पे ट्वीट किया है, वो स्क्रीनशॉट जो है अपने कंपनी को भेजो, व्हाट्सएप के कंपनी को भेजो या मैनेजर को भेजो या अपने किसी को भी भेजो ताकि वो आपकी मदद कर दे। 30 सितंबर के बाद ये बढ़ता है या नहीं बढ़ता है भाई, इसका कोई गारंटी नहीं है। खुदा ना खास्ते 30 सितंबर के बाद अगर ना बढ़े आपका वीजा तो फिर आप नहीं आ पाओगे, नहीं आ पाओगे। मैं ये कह रहा हूं, अगर बढ़ जाता है, हो सके कि मैं अभी बोल दूं 30 सितंबर के बाद नहीं बढ़ रहा, कल को बढ़ जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मैं अभी बेसिक बता रहा हूं। अगर आपका कफील या कंपनी बोल रहा है कि नहीं नहीं बढ़ा सकते, तो उसको आप ट्विटर पे जाकर के ये स्क्रीनशॉट है मैंने डाल दिया है, पोस्ट कर दिया ट्विटर पे जाकर के, ठीक है। ट्विटर अकाउंट का डिस्क्रिप्शन आपको लिंक में मिल जाएगा, ठीक है। आप जाके उसको जल्दी से उसको वहां से कॉपी कीजिए, अपने कफील को, कंपनी को या मैनेजर से कांटेक्ट करके बोलिए कि जल्दी इसको बढ़ा दीजिए, वो बढ़ा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मेन रीजन ये है कि अगर आप आना चाहते हो तो भाई मेहनत तो करनी पड़ेगी आपको, थोड़ा सा हेल्प कर लो। अब यहाँ पर यह है कि 30 सितंबर का बढ़ता है या नहीं बढ़ता है इसका कोई गारंटी नहीं है। मैं अभी सही सही बता रहा हूँ, कोई गारंटी नहीं है। या 30 सितंबर तक के बाद अगर बढ़ता भी है तो आगे मालूम पड़ेगा जब किसी का बढ़ेगा फिर, या सऊदी अरब की गवर्नमेंट वेबसाइट से या कहीं से भी jawazat की तरफ से अपडेट आएगा कि बढ़ता बढ़ाया जाएगा कि नहीं बढ़ाया जाएगा। बेसिक मैं सच सच बता रहा हूँ कि अपने कंपनी से या मैनेजर से या कफील से कांटेक्ट कर लो, ये स्क्रीनशॉट उनको भेज दो, बार बार यही कह रहा हूँ मैं। अब यहाँ पर बात कर रहे हैं भाई लोग की फ्लाइट के बारे में। जावेद भाई इंडिया से चार्टर फ्लाइट जा रही है तो वो लोग पैसा मांग रहे हैं। मैंने वीडियो में क्या बोला कि आप जब तक जांच पड़ताल ना कर लें तब तक आपको पैसा देने की कोई भी जरूरत नहीं है। बाद में फ्रॉड होगा, कुछ भी होगा, वो आपको, आपको देखना है क्या है नहीं है, सारी सवाल की जवाब आपको खुद करनी है, कैसे होगा क्या करना है। तो यहाँ पर कई लोगों ने टिकट बुक भी किया है। यहाँ पर मेन पॉइंट ये है कि जब तक आप टिकट बुक नहीं करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि आपकी फ्लाइट कब की है। फ्लाइट मान लीजिए कि 25 सितंबर की है तो आपको मेडिकल 48 आवर्स वैलिड होना चाहिए, जो आईसीएमआर वैलिड होगा पीसीआर टेस्ट, ठीक है। तो आ, जब तक आपका सऊदी अरब के अंदर नया कानून फिर से बन गया है, जब तक सऊदी अरब के अंदर आपका इमिग्रेशन क्रॉस ना कर जाए तब तक 48 आवर वैलिड होना चाहिए। 47 आवर वैलिड रहा आपका पीसीआर टेस्ट तो आपकी एंट्री नहीं होगी, आपको वापस भेज दिया जाएगा। इसके लिए टिकट सबसे पहले लेना पड़ेगा। टिकट लेने के बाद आपको पीसीआर टेस्ट कराना पड़ेगा। उस हिसाब से, डेट के हिसाब से कि आपका पीसीआर टेस्ट कितने दिन में आ रहा है, उस हिसाब से टिकट आपको लेना पड़ेगा। मान लीजिए आपका पीसीआर टेस्ट में आप कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव हो जाते हो तो आपको टिकट वापस करते हैं या नहीं करते, वो रिफंडेबल टिकट है या नहीं, ये सारे सवाल के जवाब आपको खुद करने हैं। लेकिन यहाँ पर कई लोग फिर से कमेंट कर रहे हैं, मुझे इंडिगो वाले ने मेल किया कि हम लोग टिकट भी दिखा रहा है, आपको अगर टिकट के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप वेबसाइट पे जाकर सर्च कर सकते हैं। तो मैंने मेक माई ट्रिप पे गया, आप देख रहे हो यहाँ पे स्क्रीन पे, मैं मेक माई ट्रिप पे गया, वहां जाकर के मैं चेक किया तो 25 सितंबर को मुझे जाना है रियाद से, दिल्ली से रियाद। वहां के लिए मैं देख रहा हूँ तो यहाँ पर एरर दिखा रहा है, आप देख रहे हो ना, यहाँ पर एरर दिखा रहा है। और मैं फिर से 1 अक्टूबर का फ्लाइट दिखा रहा हूँ तो यहाँ पर ये शो कर रहा है 1 अक्टूबर, 2, 3, 4, 5, 6 अक्टूबर का यहाँ पे फ्लाइट शो कर रहा है। मतलब कि हम लोगों के इंडिया में 30 सितंबर तक तो अभी फ्लाइट बैन है। हो सकता है 30 सितंबर के बाद शायद कुछ बैन खुल जाए या कुछ नियम कानून नया आ जाए फ्लाइट्स के माध्यम से, इंटरनेशनल फ्लाइट के माध्यम से। फिलहाल तो अपने इंडिया में बैन है ना फ्लाइट, जो भी अगर जा भी रही है फ्लाइट आ रही है India Se Saudi अरब में आ रही है, चार्टर फ्लाइट आ रही है, ठीक है, वो भी अभी मेडिकल वाले लोगों को लेके आ रहे हैं, कुछ आदमी लोगों को भी लेकर आ रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई इंडियन आया नहीं है अपने इंडिया से। अब देखो आजकल में कोई पहुंचता है यहाँ पर तो फिर वीडियो कहीं से आएगी, खबर कहीं से आएगी तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। याद रहे 48 आवर जब तक आपका कोरोना पीसीआर टेस्ट वैलिड नहीं रहेगा तब तक आप सऊदी अरब में एंट्री नहीं कर सकते। इमिग्रेशन पास करते करते तक आपका 48 आवर्स वैलिड होना चाहिए। जब आप आएंगे तो मास्क लगा कर रखना है आपको। पूरा नियम कानून बहुत ही ज़्यादा हार्ड है। हार्ड रखने का कारण भी मैं आपको बताऊंगा। आने के टाइम में ग्लोव्स लगाना है, पूरा आपको पूरा अपने आप को कवरिंग करना है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर कोरोना का केस कम हो चुका है। अब 500, 550, 600, 650 ही केस एक दिन में निकल रहे हैं। तो बहुत अच्छी खबर है, यहाँ पर तो कोरोना का केस कम हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह, घट रहा है, बढ़ नहीं रहा है, घट रहा है। इन्होंने नियम कानून इसलिए हार्ड किया है कि जैसा कि पता होगा, एक दिन पहले दुबई में कोरोना पॉजिटिव पैसेंजर निकल गए अपने एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइट से, तो इन्होंने 15 दिन फ्लाइटें बैन कर दी थी। शायद इंडिया से कुछ हुआ बातचीत तो फिर फ्लाइटें खोल दी गई, क्योंकि उसमें पीसीआर टेस्ट करा करके गया हुआ आदमी कोरोना पॉजिटिव हो गया। देख लो भाई, देख लो, ये कुदरत का करिश्मा है। पीसीआर टेस्ट कराने के बाद भी वो कोरोना पॉजिटिव हो गया, इसके लिए 15 दिन बैन कर दिया था। यहाँ पे यहाँ इसीलिए ये लोग नियम कानून बहुत ही हार्ड है। और यहाँ पर पाकिस्तानी लोग आ रहे हैं, पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं, पाकिस्तान से अनलिमिटेड फ्लाइट खुल रही है। और पाकिस्तान से सऊदी अरब के साथ में बहुत सारी बातें भी हुई है कि हम और फ्लाइट चलाना चाहते हैं, यहाँ से लोग जाना चाहते हैं। तो पाकिस्तान की तो पहुँच यहाँ तक है, तो काम चल रहा है इनका। लेकिन हमारे इंडिया के बेसुध हैं लोग, हमारे नेता राजनीति में लगे हैं, प्रवासी भाई मरे कटे किसान मरे कटे, कोई खाए ना खाए, बेरोजगारी मरते रहो, हल्ला बोल करते रहो, किसी को कोई फर्क नहीं है। बस सरकार बननी चाहिए, राजनीति में भिड़े हैं, किसी को कोई भी फर्क नहीं है। जो उड्डयन मंत्री का काम है वो काम उड्डयन मंत्री कर नहीं रहे हैं, तो कृषि का विभाग का पोस्ट कर रहे हैं तो नरेंद्र मोदी जी को, इसमें बुरा वाली बात नहीं है। यहाँ पर हम जिस फोकस में हैं, जिस लाइन में हैं, हम उस पर ध्यान देंगे कि लोग यहाँ पर आ रहे हैं, यहाँ से जाने वाले भी होंगे, परेशान होंगे, उस पर किसी का कोई ध्यान है अपना हमारे इंडिया में किसी का कोई ध्यान नहीं है। लास्ट में आपसे एक दोस्त एक बात बोलूंगा आप लोगों से कि जल्दी से अपने अपने कफील या कंपनी से कांटेक्ट कर लीजिए। अल्लाह ही जानता है कि 30 तारीख के बाद बढ़ता है नहीं बढ़ता है इकामा के बारे में, क्योंकि jawazat ने बोल दिया है कि हम आगे बढ़ाएंगे कि नहीं बढ़ाएंगे इसके बारे में नहीं कह सकते। तो आपको बढ़वा लेना है भाई, ये आपके लिए। मैं तो सोच रहा हूँ यार बहुत लोग परेशान हैं, आ जाते यहाँ पर आ जाते। अभी यहाँ पे चार्टर फ्लाइट का फ्रॉडिंग भी हो रहा है। कई लोग बोल रहे हैं कि पैसा पहले दीजिए टिकट का तो हम टिकट देंगे, फिर आगे का कोई पता नहीं है। तो सोच समझ करके टिकट बुकिंग कराओ आप लोग, हिम्मत हारने की ज़रूरत नहीं है। हिम्मत अगर आप लोग हार जाओगे तो आपके घर में भी फैमिली वाले हैं, उन लोगों का क्या होगा अगर आप अभी हिम्मत हार जाओगे तो। बस यही आप लोगों के साथ वीडियो शेयर कर दिया हूँ। अपडेट अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो भाई दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।